जैसा कि आप सभी लोग पता है कि बीपीएससी की तरफ से बीपीएससी टीआरई थर्ड का आपका एडमिट कार्ड जो है वो जारी कर दिया गया। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले आप अपना 25 केबी का फोटो जो है अपलोड करेंगे, उसके बाद ही आप अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकेंगे। और एक बार आप अपना फोटो अपलोड करके एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लिए, उसके बाद जो आपका फोटो है उसमें किसी भी तरीके का आप यहाँ पर करेक्शन या फिर बदलाव जो है वो नहीं कर पाएंगे। जो कि यहाँ पर कुछ शिक्षकों की तरफ से इस चीज़ को लेकर आप यहाँ पर गलती जो है किए हो, यानी फोटो अपलोड करने में कि या तो आप अपने फोटो के स्थान पर किसी दूसरे का फोटो अपलोड कर दिए हो, या फिर जो आपने फोटो अपलोड किया वो आपका फोटो इतना धूमिल या फिर इतना धुंधला है कि वो आपका स्पष्ट क्लियर ही नहीं हो पा रहा है कि वो आपका ही फोटो अपलोड है। हालांकि ये सभी चीज़ आप यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं, यानी आप अपना फोटो अपलोड करके आप अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लिए हैं। अब यहाँ पर आप लोग का टेंशन जो है यहाँ पर बन चुका है कि अब यहाँ पर क्या होगा, क्या हमें यहाँ पर एग्जाम देने दिया जाएगा या फिर हमें यहाँ पर एग्जाम जो है वो नहीं देने दिया जाएगा। इस तरीके से आपका फोटो में जो आपका गलती है वो आप लोग यहाँ पर जो है किए हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर बात करेंगे कि आपका क्या होगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर बता दें कि यदि इस चीज़ को लेकर आप यहाँ पर चिंतित हैं तो पूरा जो आपका टेंशन या फिर चिंता है उसे आप यहाँ पर किनारे रखकर जो भी यहाँ पर आपका समय बचा हुआ है वो आप अपने समय का पूरा उपयोग जो आपका पढ़ाई है उस पर जो है आप यहाँ पर करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोग को एग्जाम देने जो है वो दिया जाएगा, इसमें किसी भी तरीके का आपका रोक टोक जो है आपका नहीं रहेगा। अब यहाँ पर किस तरीके से देने दिया जाएगा उसको लेकर आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। देखिए इस तरीके से आप यहाँ पर फोटो को लेकर आप यहाँ पर गलती किए हैं तो ये जो आपके घोषणा पत्र है यानी जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है आपको यहाँ पर जो है वो लेकर जाना होता है, जो कि टीआरई फर्स्ट में भी इसी तरीके से था और टीआरई टू में भी इसी तरीके से था। जो कि ये जो आप डिक्लेरेशन फॉर्म देख रहे हैं ये आपका टीआरई टू को टीआरई टू का डिक्लेरेशन फॉर्म है, जो आपका टीआरई थर्ड का डिक्लेरेशन फॉर्म होगा वो भी आप लोगों को यहाँ पर जो है मिल जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे तो ये जो आपका घोषणा पत्र होता है वो आपके यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर के लिए ही यहाँ पर जो है आपका होता है, जो कि आप यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो है वो देख सकते हैं। जो आपका फोटो और जो आपका सिग्नेचर है उसको लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है कि जो आपने यहाँ पर फोटो अपलोड किया, क्योंकि टीआरई टू में भी इसी तरीके से आपका फोटो अपलोड करना था, तो यहाँ पर टीआरई टू में भी इसी तरीके से बहुत सारे शिक्षकों की तरफ से यहाँ पर क्या किया गया कि आप लोग यहाँ पर क्या कि आप अपने फोटो के स्थान पर किसी दूसरे का फोटो जो है अपलोड कर दिए कर, कर दिए थे, या फिर यहाँ पर क्या कि जो आपका फोटो है वो आपका अस्पष्ट है, यानी कि आप अपना फोटो तो सही अपलोड किए हो, यानी आप अपना अपना ही फोटो अपलोड किए हो, लेकिन इतना धूमिल या फिर इतना धुंधला फोटो स्पष्ट अरे धुंधला फोटो आप यहाँ पर अपलोड कर दिए कि वो आपका स्पष्ट क्लियर जो है आपका दिख ही नहीं रहा है कि वो आपका ही फोटो अपलोड हो। या फिर अपठनी, अपठनी का मतलब जो आपका सिग्नेचर होता है, बहुत सारे लोग आप यहाँ पर क्या करते हैं कि सिग्नेचर को आप यहाँ पर रिसाइज करने में इतना धुंधला कर देते हैं कि वो आपका सिग्नेचर दिखता ही नहीं, पूरा आपका ब्लैंक काला जो है आपका यहाँ पर दिखाई देता है। तो अपठनीय हो या फिर जो आपका फोटो और जो आपका सिग्नेचर वाला कॉलम होता है जहाँ पर आपका फोटो रहता है और जहाँ पर आपका सिग्नेचर रहता है, तो दोनों आपका रिक्त हो, यानी दोनों डिब्बा आपका यहाँ पर खाली है, तो अब यहाँ पर ऐसे कंडीशन में ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म में घोषणा पत्र है ये आपको जो है वो लेकर जाना होता है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जिनका बिल्कुल यहाँ पर सही है, जैसे फोटो को लेकर एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, फोटो का मतलब आपका ही फोटो होना चाहिए, जरूरी नहीं कि आप लोग जो फॉर्म सबमिट करते टाइम जो आपने फोटो अपलोड कर दिया है वही आपका फोटो यहाँ पर होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस आपका ही यहाँ पर फोटो होना चाहिए, वो आपका यहाँ पर चल जाएगा, कोई यहाँ पर जो है आपका दिक्कत नहीं है। और जिनका हर एक चीज़ सही है, यानी आपका फोटो भी सही है, सिग्नेचर भी सही है, हर एक चीज़ सही है, तो ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है आपको लेकर नहीं जाना होता है। क्योंकि बहुत सारे शिक्षक कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर इस चीज़ को लेकर आप यहाँ पर संशय हो जाते हैं कि क्या ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है क्या हमको भी लेकर जाना है। तो जिनका हर एक चीज़ सही है उनको लेकर नहीं जाना है, बल्कि जिनका यहाँ पर फोटो वगैरह में दिक्कत है सिर्फ उनको ही ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है ये आपको जो है वो लेकर जाना होता है। ये आपका T R E third, T R E two का डिक्लेरेशन फॉर्म है और टी आर ई थर्ड का जो आपका अभी एग्जाम आपका होने वाला है तो एक आध दो दिन में जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो आपके यहाँ पर जो है वो आ जाएंगे। तो इसलिए आपका जो पूरा फोकस है वो आपके यहाँ पर तैयारी पर होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ आपका यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि टी आर ई टू में एक चीज़ आपका किया गया था कि ये जो आपका फोटो था तो फोटो आपको करेक्शन करने का भी मौका बीपीएससी की तरफ से जो है आपका दे दिया गया था। यानी जैसे आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला था, मतलब एग्जाम आपका जिस डेट को आपका पड़ा था उससे एक आध दो दिन पहले बीपीएससी की तरफ से क्या किया गया कि इसमें करेक्शन करने का मौका जो है वो दे दिया गया। जैसे अभी आप अपना फोटो अपलोड करने के बाद एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो उसके बाद आप अपना फोटो फिर दोबारा जो है आप यहाँ पर अपलोड नहीं कर पाएंगे। तो बीपीएससी की तरफ से इसी चीज़ में आपका करेक्शन करने का मौका दे दिया गया कि आप दोबारा से जो है फोटो अपना फिर से जो सही फोटो है उसे आप अपलोड करिए, फिर अपलोड करने के बाद फिर आप अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लीजिए। बस आपका एडमिट कार्ड जो आपका पहले से स्कूल वगैरह जो आपका सेंटर वगैरह था वो आपका सेम रहता है, बस जो आपका फोटो था तो वो आपका फोटो यहाँ पर चेंज हो जाता था। जो आपका नया फोटो आप अपलोड किए तो वो आपका फोटो आपके एडमिट कार्ड में जो है वो आपका आ जाता था। तो हो सकता है कि इस बार भी आपका टी आर ई थर्ड में करेक्शन करने का मौका आपको अंतिम तिथि यानी लास्ट डेट में यहाँ पर आपको मिले। बाकी यदि आप लोग को लास्ट डेट में मौका नहीं मिलता तो ये जो आपके घोषणा पत्र है यानी ये जो आप डिक्लेरेशन फॉर्म जो आप यहाँ पर देखें तो ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो आपका बीपीएससी की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। तो इसे आप डिक्लेरेशन फॉर्म को प्रिंट करवा लीजिएगा। उसके बाद ध्यान रखिएगा कि ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होते हैं इसमें आप गजेटेड ऑफिसर्स यानी जो आपके राजपत्रित पदाधिकारी होते हैं उनसे आपको यहाँ पर अटेस्टेड करवाना होता है। यहाँ पर आप अपना फोटो जो है वो चिपकाएंगे और इस फोटो पे जो आपके राजपत्रित पदाधिकारी हैं उनका मुहर रहेगा और उसके साथ यहाँ पर आपका उनका जो है वो सिग्नेचर मतलब गजेटेड ऑफिसर्स जो हैं उनका मुहर भी रहेगा और उसके अलावा उनका सिग्नेचर भी जो है वो रहेगा। और यहाँ पर उम्मीदवार यानी जो कैंडिडेट होंगे यानी आप होंगे तो आप अपना हिंदी में यहाँ पर नाम लिखिएगा, उसके बाद हिंदी में आप यहाँ पर सिग्नेचर करिएगा और उसके अलावा यहाँ पर नीचे आपको इंग्लिश में जो है वो सिग्नेचर करना है। और यहाँ पर जो आपका एग्जाम होगा उसमें ए, मतलब एग्जाम में आपको ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो आपको लेकर जाना है। यहाँ पर देखेंगे देखेंगे तो जो आपके वीक्षक और केंद्राधीक्षक हैं उनका यहाँ पर सिग्नेचर रहेगा, जो कि इसको ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो जो एग्जामिनेशन सेंटर वाले होते हैं तो ये जो है वो जमा जो है वो कर लेते हैं। तो इसलिए आप इस चीज़ को लेकर आप बिल्कुल यहाँ पर निश्चिंत रहेगा, क्योंकि कुछ शिक्षक हैं जो आप लोग का इस तरीके से गलती हुआ है और आप लोग यहाँ पर बिल्कुल चिंतित हो गए कि अब यहाँ पर क्या होगा, एडमिट कार्ड में आपका कुछ भी नहीं लिखा गया है। तो हर एक चीज़ आपका पहले ही नहीं लिखा जाता है, क्योंकि सबको पहले थोड़ा ही पता है कि आप लोग यहाँ पर गलती करेंगे। जब यहाँ पर आप लोग गलती करेंगे उसके बाद तो यहाँ पर आपका समाधान निकलेगा। तो टीआरई टू में करेक्शन करने का मौका दिया गया था, हो सकता है कि टीआरई थर्ड में भी इस चीज़ को लेकर आपका मौका जो है वो आपका दिया जाए, तब तो बहुत अच्छी बात है, तब तो ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है आपको लेकर नहीं जाना होगा। बाकी यदि मौका नहीं दिया जाता है करेक्शन करने का तो ये, ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है, यदि आप लोग को डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन फॉर्म ये आपका मिल जाता है तो आप अपना फोटो यहाँ पर चिपका कर और गजेटेड ऑफिसर्स यानी राजपत्रित पदाधिकारी से अटेस्टेड करवा के आप यहाँ पर एग्जाम जो है वो देने चले जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इसलिए आपके पास दो ऑप्शन है, यदि करेक्शन करने का मौका मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, बाकी नहीं मिलेगा तो ये जो आपकी घोषणा पत्र है ये आपको जो है वो टीआरई थर्ड का जो है वो देखने को मिलेगा। तो इसलिए जो भी यहाँ पर वर्तमान में जो आपका समय बचा हुआ है, आप अपना पूरा फोकस जो आपका पढ़ाई होगा उस पर जो है आप यहाँ पर ध्यान रखिए, नहीं तो जो भी आप पीछे से पढ़ाई किए होंगे, जितना भी आपने पढ़ा होगा, इधर जो आपका टेंशन होगा इस टेंशन में हर एक चीज़ आपका यहाँ पर भूल जाएगा। और लास्ट डेट में आप लोग यहाँ पर सोचेंगे कि हम यहाँ पर एग्जाम देने जाएँ या फिर न देने जाएँ, क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर तो आपका बहुत दूर गया है और वहाँ पर आप लोग सोचेंगे कि हो सकता है कि हमको न जाने दिया जाए, फोटो मैच नहीं करेगा, एक्स वाई जेड, बहुत सारे आपके मन में यहाँ पर संशय जो है वो आपके चले होंगे। तो इसलिए आपका जो पूरा ध्यान होना चाहिए वो आपके पढ़ाई पर होना चाहिए। और जैसे ही आपके डिक्लेरेशन फॉर्म टीआरई थर्ड का आता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि ये जो आपका डिक्लेरेशन फॉर्म है इसे आप लेकर जा सकते हैं, इसको लेकर आपको नहीं जाना क्योंकि इसमें हर एक चीज़ आपका टीआरई टू को लेकर बोला गया है। और यहाँ पर आपके टीआरई टू का जो आपका एग्जाम डेट है वो आपका यहाँ पर जो है वो दिया गया है। टीआरई थर्ड का जब आपका डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा तो उसे हम उसका वीडियो भी बना देंगे, कम्युनिटी में पोस्ट भी कर देंगे, बाकी जो टेलीग्राम है टेलीग्राम पर भी शेयर कर देंगे, कमेंट बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक जो है वो देखने को मिलेगा। तो ये आपके एडमिट कार्ड में जो आप लोग यहाँ पर फोटो में गलती किए थे उसको लेकर है। बाकी जैसे भी आपके अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आते हैं, आप सभी लोग पता है कि हम इस platform right to education India जो है शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.